नमस्कार आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसे मन नीज चैनल एंडिया नीज राजिस्तान आपकी साथ मैं हूँ प्रद्यम निश्यर्मा हमारी खास पेशकर्ष बड़ी भहस में आप सवई का स्वागत करता हूँ राजिस्तान रिधान सबा चुनाब में अब एक महीने से भी कम कस्प में बचा हुआ है सभी दल अपने अपनी चुनाबी तयारियों में लगे हूँ हैं बीजेपी और कॉंगरिस दोना ही पार्टी अपने अपनी सरकार बनाने के दावे कर रही है चुनाब की डेट करीब आते ही दीरे दीरे दोनों ही पार्टी ओके और से उम्मीद्वारों के नामों की गोशना की जा रही है इसी कड़ी में आज बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की तीसरी सूची जारी कर दी जिसमे त्थावन नामों का ऐलान किया गया है वही दोनों ही पार्टी अपने रंडीती के साथ से मैदान में उतरी हुई है अगर कॉंग्रिस की बात करें तो सीय मशोग गहलोत ने पूरी जिम्मेदारी के साथ मोचा समाला हुआ है वो अपनी सरकार के पांच साल की कामकाच और योजनाओ के दम पर चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतर चुके है उनका कहना है कि हमने प्रदेश के विकास में कोई कसर नहीं चोड़ी जिसने जो मागा हमने वो दे दिया आज राजिस्तान देश में सिर मौर बन गया है हमारी योजनाएं देश भर मैचर चाकर विशे हैं देश में 25 लाग कस्वाल तीमा कहीं नहीं है वहीं बीजेपी स्थाने मुदो की बजाए राष्ट मुदो पर केंद्रित है और पी-ए-मोदी के चेहरे के साथ मैदान में है इसकी भूमे का पी-ए-मोदी ने चुनाख की तारीकों के ऐलान से पहले ही एक साथ कई जनसबा करके लिग दी थी वहीं तिजारा सीट से बीजेपी प्रत्याशी महंत बालकनात के नावंकन में प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी रितिनात के बयान के बाद राजिस्तान की राजनीती में दिल्चस्प मोडा गया है उन्होंने कहा था कि हमने सुना है कि तजारा से कांगरिस ने जिसे उतारा है वे अपने नाम के साथ बड़े बड़े अपमाए लगाता है तालिबान का इलाज तो बजनंगली की गदा से किया जाएगा गाज़ा पटी में तालिबानी मांसिक्ता को इसराइल कैसे कुछल रहा है आप सब देख सकते हैं साथी रोने आयहुद्या में राम मंदर जमु कश्मीर से नुच्छे 370 हटाने यूपी के बुल्डोजर मॉडल को राजिस्तान में लागू करने की बात कहकर एक तरीके से मुद्धो को टेंपो से सेट कर दिया है आपको बता दें इन सब के बीच सवार उठते हैं कि जहां कॉंग्रेस अपने कामकाच के दम पर मैदान में है तो वही बीजेपी मूदी के चैरे पर चुनावी मैदान में है ऐसे मैं कॉंग्रेस और बीजेपी की आगामी चुनावी रण नीति क्या रहीगी क्या बीजेपी राजिस्तान में राममद्र को मुद्धा बनाएगी इस तारी मुद्दों को कम महत उदेने से बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही पार्टियों को कितना दुखसान होगा और बड़ा सवाल ये भी है कि बीजेपी बची हुई सीटों पर नाम कब फाइनल करेगी कॉंग्रेस अपने बाकी पत्ते कब खोलेगी आज की हमारी बड़ी बैस इसी मुद्दे पर केंद्रित है और चर्चा में हमारे साथ कुछ खास मेमान भी चोड़ेंगे यह एक चुपरदेग तो देख कहीं नहीं है प्रचीजाग लिमा किसे कटे कि इलाज का पता इजयाब वोपीश किसे करते है जो आज हमिन दानटी देती है अजिए अधरिवाद भागाराज आज हम कानू भना लेको उसकिती है जो हमारी इस्ति में हमारी कामें है कामनी उप्रास किये कि वो हमारी जानदी इसके आदार पेरिया जंधाय जंधा की जा रहे हैं और हम चाहेंगे जंधाम में वाफन र्पिच करें अपना आशिर बात देखें तो आज विश्टी में तर्मा विश्री वार मलबूत होगी यह वार सोच है कि शुरूर के आगे चाहते हैं पर सखर्कार बदलती है तुझे दुख्षान होगा किसी बात वो सब के सामें नहीं है आजкивaltatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatsatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatchwala.atatatatatatatatatatatanatatatatatat तो अब चुनाव में समय बेहदी कम बचा हुआ है लगातर तैयारिया देखने को मिल रही है विस चर्चा को आगे बढ़ा लेते हैं दो खास मेमार हमारे साथ जुड़ चुके उनका रुख कर लेते हैं भीमराज जाकर है कॉंग्रिस प्रवक्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इंडिया न्यूस पर साथी साथ अपूरवास सिंग है बीजेपी प्रवक्ता आपका भी बहुत स्वागत करता हूँ है इंडिया न्यूस पर और कांग्रेस ने 156 सिटें डिकलेर कर दी हैं, बच्ची भी सिटें आज ये अकल के अंदर और डिकलेर हो जाएगी, और हम सरकार के जन के लियान कर योज नहीं, और हमारे कारिये करता हो के भल पर, और किसान, मजदूर और व्यापारी, उच्छातरों नोजवाने की आवाज के दम पर रास्तान के अंदर सरकार रिपीट हो रही है, कहीं कोई प्रबलम नहीं से. जिस प्रकार का कुशासन और ब्रश्टाचार और मुझे कि लगता है जंगल राज के जो सरकार उडोने चलाई है, उससे जनता जो है वो तरस्ता चुकी है. कॉंग्रेस बले ही ये दावा कर ले, कि साब हम तो हमारे काम के दम पर आ रहे हैं, मगर कॉंग्रेस को ये जवाब भी देना पड़ेगा, कि क्यूं राजिस्तान के ऐसे हालात हुए हैं, मैं कुछ आकड़े आपके साथ में शेयर करना चाहूंगी. आप देखिए, लूट के यहाँ पर 59% प्रकरण भढ़ गए हैं, 59% का मतलब समझ रहे हैं, 60% प्रतिशत अगर लूट की हरकत भढ़ जाए, का मतलब एक आम आदमी बाहर सड़क पर जब जाता है, तो वो सुरक्षित नहीं है, जिन व्यापारियों का दम कॉंग्रेस भर र पर पता नहीं क्यों दो गैंग्स के बीच में लड़ाई हुई, दो जनों के बीच में लड़ाई हुई, निर्दोश लोगों को मार दिया गया, अपरन के केसिज आप देखेंगे, 54 प्रतिशत अपरन के केसिज के अंदर अपराईज हुआ है, इसका मतलब यह है कि आप दे नशा है, वो सारा का सारा इदर की तरफ शिफ्ट हो गया, गंगा नगर के युवाओं को बदहाल करने की जो है, मैं कहते हूं कि पुलिस ने कोई कोशिश ही नहीं करी है, नशा मुक्ति को आपर रोकने के लिए, नशे का व्यापार खुले आम गंगा नगर के अंदर चल र ने कहा कि साब हम OPS की गारंटी ये लेकर के आए, हालात ये हैं कि राजिस सरकार के करमचारी जो है, वो वेतन तक के मोहताज हो गए है, पेंशन तो बहुत ही दूर की बात है, यहां पे 70 लाग से जादा युवाओं के साथ खेल हो गया, उनके 19 से जादा पेपर लीक हो गय थे, मगर उसके अंदर सरकार की जो है, वो डायरेक्ट सनलिप्तता नहीं पाई जाती थी, अब आप देखिए उसी की पाई जा रही है, इसको आप छोड़िए, आप महंगाई देख लीजे राजिस्थान के अंदर, बिजली का हाल देख लीजे राजिस्थान के अंदर, हम अगर बात करते हैं, तो अगर देख में सबसे जादा महंगी कई घरेलू बिजली है, तो वो राजिस्थान सरकार में है, आप ये कहते हैं कि साब हमने इतनी यूनिट बिजली फ्री दे दी, मगर आप मुझे ये बात बताईए, उस यूनिट बिजली फ्री देने के बाद म आज उस राजिस्थान को पिछले पांच वर्षों में किसकी नजर लगी है, मैं कहते हूओ कॉंग्रेस की नजर लगी है, आकंट बरषटाचार में डूबे से नेताउं की नजर लगी है तो मैं चार में जानती हूँ और बात ये है कि राजस्तान की जनता ने अप ठान लिया है कि इस सरकार को जो है वो पूरे समूल नष्ट करना है उखाड के फेकना है और एक जन कल्यार से तो साथ गारंटी दी गई है उसका क्या उसका क्या विचार आपका देखिए मैं तो ये बात कहना चाहती हूँ आपसे आप गारंटी की बात करते हैं सब गारंटी अगर हम देते न तो जनता इस बात को समझती क्यूं क्यूंकि हम विपक्ष में थे हमारे हाथ में गारंटी ओको लागू करना हाथ में नहीं था ऐसा क्या हुआ कि सरकार साड़े-चार साल तक तो जो है वो कुरसी-कुरसी का गेम खेलती रही, अपनी कुरसी बचाती रही पाइलेट और गहलोद खेमा या पे चलता रहा, पाइलेट साब का खेमा अलग चलता रहा बाड़े बंदी में सरकार चलती रही और एकदम से 6 महीने में आपको सारी जनकल्यान करी योजना याद आ गई एकदम से आपको जैसे ही सरकार जाने के उती आपको गैरंटीया याद आ गई गैरेंटिया मिली हैं आज आप 5 साल बीचे बाद या पूरे 5 साल cuánt बीस गए या तब आप खड़े ऊकर के जन्ता को गैरेंटियां गिना रहे हो महिलाओं को गैरेंटियां गिना रहे था, administration करके दिखाना चाहिए था, good governance ला करके दिखानी चाहिए थी, तो मुझे लगता है इन सारे ही जो आयाम है उसमें सरकार निश्काम रही है, निश्पल रहा है, इसलिए जंता ने अपना मानस बना लिया है, कॉंग्रेस को समूल नष्ट करने का और उखाड के ठेकने का. ठीक है, भीमराजी, इस तरीके से अपने तवाम बाते हैं आपर सुन ली, अब वो यह कहते हुए नजर आ रही है, पुर्वाजी, कि भाई, नजर कॉंग्रेस की लग गई, नजर उतारने का काम भारतेंता पार्टी कर रही है, साथ गारंटिया है, जो मैंने पूछी है, उ तो मैं एक बात ये कहना चाहूँगा, वो लिप्त कम पाएगे, जब कारवाई जब ही तो लिप्त पाएगे ना, आपने 14-14 वार पेपर लीक हुए, एक बार भी कारवाई की होती, तो मैं आपकी बात को सहमत होता है, मैं इस बात से बिलकुल सहमत हूँ, क्योंकि सर, पता गारंटी हो, कह रहे हैं सर, पहले हमने च्छंतर लाग जो जो उच्रुणा कनेक्शन थे, उनको 500 रुप हम सिलेंडर देना किया, आज महिंगाई जो गैस है, किस कदर पर है सर, आप देख लीजिए, उसका सर्जी है, यदि गरेलू महिलाओं का सिलेंडर देना ही बात करते है, मैडम, तुम्हें एक स्वाल बड़ाजी, मिरो बाच्छा लगा इनका, कहा अडानी को जो पोर्ट गिये, मैडम, आदे तसकरी तो वहां से हो रही है, इसको रोका क्यों नहीं जा रहा है, बोस पेपर मारी है, आडानी के पोर्ट से कभी कारवाई की है, और सेंटरल टी पकड़े गए थे दिली के अंदर, तो इनों को तो सर्जी काम देखता नहीं, यह तो चुनाव आज जो लड़ना चाही है, बाजपा, वो तो चुनाव जिस तरीके से लड़ना चाही है, लोग तो लड़ने नहीं है, यह तो कभी एड़ी बेसते हैं, कभी इंकम टेक्स बे किसानों की अलत पतल है, उनके ओंपर GST छोफ जिया गया, आप लोगने, GST को सरलीक्रिय करना आप करनी है, जिस तरी की से आप लोगों ने जो प्रस्टाचार किया उसको हम लोग खत्म करेंगे राम मंदर का भी जिकर किया गया अब अपूरवा जी हर चीज में मंदर को लारा किस सब्सक्राइब कर दो मेरी बाद पिछली बाजपा सरकार दी पंद्राजार स्कूल बंद किये गए थे जैपूर के अंदर मंदिर तोड़े गए थे जैपूरं गंदर अगौनिया गवज़ाडा में घाएं मर रही थी बचाने के लिए जैपूर के परथार्थावसिंग्सक्राचार है अरियांना में बाजपा की सरकार है मद्र परदेश में बाजपा की सरकार है राजस्तान सर रेगेस्थानी लेका बहुत बड़ता है, वहां तूड़ी आती है, गायों के गौसाड़ों के लिए लोग किसान अपने फसूंग लेते हैं, अर्याना की सरकार ने पीक अपों को, उन ट्रैक्टरों को तूड़ी खाली किरुआजी, बिश-बिश जार के चलाम काड़ी उनको जबत किया था, सर जी, राजस्तान से 37 पूनिया, तो राउल कस्वा ने लेटर लिखे तो भी माने नहीं थे, राजस्तान सरकार ने कमाईने बंद करकि वो तूड़ी का स्टोरेज करवाया है, सर, कैगा आप इन कमाईनों से तूड़ी नहीं बनती है, तो ग लिखते हैं का यूजी गड़ती से भी आपकी सता आजाए, तो आप पूरी संपती दो तिन लोगों के आतों में कर देना, कभी आपकी जिन्दीगी में सता नहीं जाएगी, ये उसी विचारदारा पे काम कर रहे हैं, इसी जैपूर एरबर्ट को देख लीजे सर, इस वीज जिए उस्धुना के अंदर की मोदी सरकार ले गैए, जिसी मोदी जी ने इनका किया था, सर जी उसमें सरकारी कमपनीया तो 48.00 को देख लेए, और प्राइबर्ट को देख लिए, जवाब देख लिए जाओ, जवाब देख लिए सर, जब तीन काले कानून लाए गए थे, तो मैं पूछना जाओंगा बादतरा प्रता अर्कुना सिंग अप्रुवा दीदी बैठी है का सर्द मराठे कौन थे जो इंडिया के प्रवासिया अमरीका में सोफ्ट वेयर कंपनी चलाते हैं सर्द मरीवारा कौन थे जिसके 17 कंपनी थी उनको उसके अंदर जो निती आयो की रिपोर्ट थी टास्क फोर्स के अंदर संजे मरीवारा जिनके टास्क फोर्स में साम्बें कर ओ refuses तो सर जी मुझे एक सौब का जबाब चाहिए क्या खिसानों पर अफोल डिजनियर। अपॉर्वाजी बोलेंगे। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको याद दिलाना चाहूंगी, इंडिया न्यूस के पास में भी वो क्लिप जरूर होगी, पिछले चुनावों में एक भ्राता श्री श्री राहूल गांदी जी यहां पधारे और उन्होंने एक गाना गाया, वो सकता है मादूरे दिक्षित उनकी फेवरेट हिरोईन रही हो, एक, दो, तीन, चार, पाँच गा के चले गए, मगर उसके बाद में क्या हुआ, आप उस क्लिपिंग को निकाल के देखिए, कोई उन्होंने शर्त नहीं लगाई थी, उन्होंने का था, दस तक गिनेंगे और सारा कर्जा माफ हो जाएगा विचारे भूले बाले किसान थे, बातों में आ गए, आए उन्होंने वोट डाल दिया, आज पार साल भी इतने को है, दुबारा चुराव सर पे आके खड़े हो गए, अब उसी गाने में आगे एक और जो है न, मुक्रा तो वो गा गए, अब अंतरा जो है वो किसान गा रह ही है, आप गंगा नगर में हालाद जाके देखिए, हर अल्टरनेट डे कोई ना कोई किसान किसी विट्य स्थिती से जूज रहा है, जूज के कितने किसानों से अने आत्मत्या कर ली, साड़े तीन सो किसान है जिन्होंने आत्मत्या कर ली, मगर यह उसको मानेंगे नहीं, यह उस आकड़े को मानेंगे नहीं, इसलिए नहीं मानेंगे, क्योंकि यह कहते हैं, वो तो लाइनलेस लेबर्स थे, लाइनलेस एग्रिकल्टिर्स थे, तो मुझे एक बात बताईए, कि अगर किसी के पास जमीन नहीं है, मगर फिर भी वो किसी जमीन पर जाकर के खेती बा रहा आ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि उनको पते जनता आते ही जवाब मांगेगी, इसलिए अब उन्होंने अपनी बहनाश्री को आगे कर दिया है, अब माने नहीं है, प्रियंका वाडर जी आपर आती हुँ, अमें प्रियंका वाडर जी भी आ रही है, तो मैं उनसे भी दो स प्रियंका गांदीजी से भी सवाल करती हूं आपके चैनल के माधियम से जरह राजस्थान में भी आती हैं पांच वर्ष और आकर कि यह देखती कि यहां की लड़कियों का क्या हाल हो रहा है मैं आपको तीन कांड गिनाना चाहूंगी पहला कांड बहुत विबत कांड हुआ था नैना सानी का वो हुआ था कॉंग्रेस के शासनकाल में दूसरा कांड हुआ था भवरी देवी का उसमें भी कॉंग्रेस के ही नेता सनलिप्त पाए गए थे यहांपे और तीसरा कांड हुआ भीलवारा में कोठडी में जहां पर बच्ची को रेप करके छोटे-छोटे टुकडे काटके बच्ती में जला दिया गया वो कांड भी हुआ कॉंग्रेस सरकार को इनके खडगे साब आते हैं बीलवारा के अंदर खूब बड़ी-बड़ी बाशन बाजिया देके चले जाते हैं प्रियंका गांडी जी आती हैं लड़कियों के लिए मंच पे खड़े उकर एक शब्द नहीं निकाल पाती क्या यहां की माताएं बहने बच्चिया देख नहीं रही हैं कि क्या हाल और क्या वादा खिलाफे ये लोग अपनी करते हैं और इनकी कतनी और करनी में कितना अंतर है यूपी में जो आप कहते हैं आप राजिस्थान में करके नहीं दिखा पाते हैं आप चुन-चुन के एरियास को आइडेंटिफाई करते हैं कि कहां की लड़कियों के साथ नाइंसाफी होगी, कहां की लड़कियों की आबरूर लूटेगी तो मैं जाओंगी और कहां की नहीं लूटेगी तो मैं नहीं जाओंगी और कहां की नहीं लूटेगी तो मैं नहीं चौती चीज इन्होंने एडी के उपर जो है वो मसला उठाया तो ये बहुत खिलखिला के हसरे थे तो हम तो मैं आपको जवाब देना चाहती हूँ कॉंग्रेस के प्रवक्ता को भी आपके चैनल के माध्यम से की एडी जो है वो स्वतंत्र जाच इजंसी है दूसरी बात ये ह हमारा एक प्रस्टाचारी बैटा है तो करिये न उस कारवई हम ने तो बना नहीं किया हम तो उसके बचाव में नहीं आए और ना ही इडी जो है वो भजबाज भाटी जंता पार्टी से कनेक्टेड कोई एजंसी है हम कहते हैं जहां पर भी ब्रश्टाचारी चुपा- है हमें ब्रश्टाचारी से दिक्कत है हम उसको पकड़ेंगे अगर बात कर लेते हैं कि आपके नियंत्रण में है आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री दिली के मुख्यमंत्री को जब समन भेजा गया तो उनकी तरह से विका गया कि भाई मैं स्टार बचारा कूं मुझे प् पर कहना चाहूंगी यह वही पार्टी है जो ब्रश्टाचार मुक्त भारत के जो आंदोलन हुआ था उस पर चड़कर आई थी आज एकदम से क्या हुआ क्यों एक्साइस के घुटाले में इनके दो-दो मंत्री जेल के अंदर चक्की पीस रहे हैं क्यों अर्विन केजरिव जो आंदोलन हुआ था उस पर यह बैठ कर आये तब इनके सांसा जो है तनी लैविश शादी उदैपूर के अंदर कर रहे होते हैं मैं कहते हूं कि यह आम आदमी पार्टी तो जो मैं कहते हूं उसके लिए मैं कोई शब्दी नहीं कहना चाहती हूं और चौती चीज मैं और आपको कहते हूं पेपर लिग का मसला देखिये आर्पीच सथी के अंदर जो सचे डर्पीच से का फाहते हूं जो मैंबर मोहदे न्युक्ट कीये गए थे भाष्टी जन्था पार्टी ने तो नहीं किये थे वह तो माने निया कंज गेह Means हम ने नहीं नहीं कि थेॉप जाप capabilities, capacities और उनकी जो भी योग्यता हैं थी उनको check करके किया था ना तब फिर वो क्यों यो बयान देते हैं कि मैं डेड़ करोर देकर के बना था तो मैं रिश्वत तो लूँगा मैं कही ना कही से तो कमाऊंगा ये क्या give and take का सिद्धान चल रहा है क्या सारे युवा जो अपने जिन्दगी के लिए जो है वो RPSC के तरफ देखते हैं अपने रोजगार के लिए RPSC के तरफ देखते हैं आज जब वो युवा सुनता होगा कि यहां के जो इंबर बैटे हैं वो इस ब्रश्टा चार से युक तो करके बैटे हैं ब्रश्टा चार के लिए बैटे हैं तो आप सोची उनका मनोबल क्या रहता होगा दूसरी बात सतर लाक युवाओं के साथ खेल हुआ मैं कहते हूं भारत आजाद होने आप सोचीए वो कनाया लाल पारी के बच्चा था जो एक सुसाइड नोट लिखके मरा था कि सौरी पापा मुझसे आप नहीं हो पाएगा वो इस मा का बच्चा वापस कैसे आएगा उस पिता के बुरापे का सहरा वापस चार आएगा आप ने तो चार्ज कर्ज माफी को ल तक गिना गया था लेकिन कर्ज माफी हुई नहीं किसान परेशान है नौजवान अत्मत्या कर रहे हैं लगातार परेशानी बढ़ती जा रही है सर मैं बल्कुल कहता हूँ कर्ज माफी मैंने पहले भी जवाब दिया ता आपका चैनल को एक दिन पहले कर्ज माफी के लडर सर्वज़ सहकारी बैंक जो रास्तान सरकार के अदिन थे हुआ उनका माप कर दिया और दूसरे बेंक आते हैं कि किंदर सरकार की सुची की विठी attributed का आप हमें परमिसन दो, ऻम्हकर निभज माविश करते हैं किंदर सरकार को चार वार पतर लिखा गया, यह पुलिए आप आप स्कीम बता दीजिए, उसके उसके दरियningen कर देते हैं किसी तरह से उनका कोई जबाब नहीं आया कि अंदर सरकार आज जो बाजपा बैटी है वो सर पुंजी पतियों को मापकर से बीजेपी नहीं चाहरेगी गर्जमाफियो जो आपने के लिए बिल्कुल नहीं चाहते हैं किसी भी सुर्ण नहीं पूरा करना जीए दूसरा मैं कहन जाता हूँ सर इन्हों ने अभी जिक्र किया था मैँलाओं के मैं बाजपा पर रुकताजी बैठे हैं प्रुकता जी ये चिन्यो एननंद के सब्जेक्टं पे क्यो नहीं बोलते हैं क्या बिलकिस बानों के रेपांट के उनका स्वागत कर रहे थे आप गुझरात के अंदर बाजपा की सरकार है, उसके कुछ बोलेंगे, क्या उस वीशे पे बोलेंगे, जब महलवान, पहलवान बेटियां तो पूरे वर्ड के अंदर अपना तिरिंगा फैरा थी, और आप बर्ज बुसन का समर्थन कर रहे थे, उस वीशे पे क्यों नहीं बोलते हैं आप लोग, पर उस वीशे पे कभी नहीं बोलेंगे बाजपा, और बाजपा का ये दिया होता, और मैडम जी से मैंने एक स्वाल किया था, मैं के चोदा जो पेपर लीक हुए, उसके अंदर एक गरिबदारी तो बता दीजिया, उसके अंदर एक भी गरिबदारी नहीं है, क्योंकि उन्हों मैं एक बात और पूशना चाहता हूँ, क्या कभी ये पंद्राजार स्कूल बाया है, वे संद्रा गोर्मरी में बंद किये थी, वो क्यों किये गे था, जैपर उमंगिर क्यों तोड़े लिए, बता ये, अपुरवाजी बोले, बता एक सेकंड और दूसरा जो उपर सेंटर क मैं एक सेकंड, प्लीज अपुरवाजी, एक सेकंड में ये करना चाह रहा हूँ, जो प्यूसरी के अंदर सर्जी, साढ़े पांच लाग सिटें खाली है, रेल्वे में साढ़े तीन लाग है, बैंकिंग सेक्टर में पांच लाग है, तिरान में सो इंजिनियर सेवा के आर् की बढ़ती होती थी, पिचसेतर जार हर साल होती थी, उसको आपने पैंताली जार करते हैं, चले ठीक है, एक सेकंड भी मराजी, पिचसेतर जार जो आपकी बढ़ती है, इस सवाल पर हम दुबारा लौटेंगे, अभी एक छोटी से ब्रेक लिए रुक रहा है, उसके बाद प्रत्यारोब चल रहा है, चर्चा को आगे बढ़ा लेते हैं, दो खास में लगातार हमारे साथ बने हुए है, भी मराज जाकर हैं, कॉंगर्स पर वक्त था, पूर बार से बीज़ी पर वक्त आ हैं, भी मराजी इस तरीकी से चर्चा पर लगातार हम लोग बने हुए था, आपके तरफ से तमाम बाते आपर कही जा रही थी, 75,000 भर्तियों को लेकर आप कुछ कह रहे थे, एक बारा अब उन चीज़ों को धोरा है, उनको तो कह दिया था, मैं ये करना चाहरा था, कि 2016 के बाद के इंदर सरकार ने किसानों की आता है, कि आंकड़े बताने बंद क्यो कि अजया पर से पाणी जाता है कि अची व्यूस्ता कर सकते हैं, क्या मोजिद जी इस बात पे बोलेंगे का मैं 22 के अंदर खिसानों की आमदरी जोगनी करते हूं खां गया हुवा आडिया, का सौमी ना आप उनकी जरफ से यह का गया है कि भाई हमने जो हमारे पक्ष्मे था उत्रा हमने कर्ज माफ़ी कर दी अब केंदर सरकार को जो हमने भेजा वो माफ नहीं हुआ है यानि कि बीजेपी चाही नहीं रहेगी कर्ज माफों किसानों का जी देखिए विशे ये है कि इनके पास में जब कॉंग्रेस के पास में कोई clarity नहीं होती है तो विश्यांतर करते हैं मैं आपको फिर से पुना repeat करूँगी आप तो मीडिया वाले हैं आपके पास में क्लिपिंग होगी आप मुझे एक भी क्लिप राहूल गांदी जी की ऐसी दिखाईए जिसमें किन्तू परंतू या कोई सब clauses लगा करके उन्होंने गोशना की हो उस पश्ट रूप से कहके गए थे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस और बस सब किसानों का कर्जा माफ क्या इन्होंने clause पहले लगा था कि हम केंदर सरकार को चिठी लिख देंगे हम केंदर सरकार से पूछेंगे साब आप क्यों नी भर journals pattern की किसानों इससे की किष्टवर दीजे, कानी खतम हो जाए, आपने तो यहीं कहा था ना, मगर आप इसको नहीं कर पाए, और आप क्या है कि आप ये, क्योंकि खिसियानी भी खंबा नोचे तो अपना ठीकरा जो है वो दूसरों के सर पोड़ देंगे, मैं इनसे एक बात और जानना चाहत इंफ्रास्रक्चर डवलप्मेंट के लिए विस्थापित किया गया था, एक जगे से दूसरी जगे पर शिफ्ट किया गया था, सम्मान प्राण प्रतिष्ठा के साथ में, इन्होंने क्या किया, इन्होंने ले जाकर के साला सर जी के मंदिर का मुख्य द्वार ढहा दिया, पलानी जगे के मंदिर को जो है वो त्रस्त कर दिया, संतों की जितनी हत्या राजिस्थान में इस बार हुई है, संतों को आत्मदा करना पड़ा, पर इन्होंने भरतपूर के अंदर माइनिंग के ओपर कोई जो है वो एक्शन नहीं लिया, जैसे इलीगल माइनिंग हो रही कि संतों को आत्मदा करना पड़े, इसको भी छोड़िये, अभी 6 दिन पहले की घटना है, दोसा के वहाँ पे एक संतों को इतनी बुरी तरीके से बेरहमी से लाखियों से पीटा गया, कि उनकी दोनों आखें जो है वो निकल के आके सड़क पे गिर दी, मैं कहते हूं क्या क कि है राजिस्तान सरकार ने, एक विशेश समुदायक अव्यक्ति एक नॉर्मल एक्सिडेंट बाइक पर भिड़ता है और गिरता है, उसको ततकाल 50 लाख रुपे का मुआवजा दे दिया जाता है, उसको ततकाल एक डेरी बूत जो है वो अलोट कर दिया जाता है, उसके सा राज्यके और जो उस समुदायक विशेश से तालुक नहीं रखते, उस व्यक्ति के साथ में कितनी भी निर्मम से निर्मम हत्या हो जाए, विबत से विबत हत्या हो जाए, मगर इन लोगों के, नहीं एक चीज, मेरी बात कम्प्लीट नहीं हुई, मैं इसके मुख्य मुद् जी ने जैपूर एरपोर्ट पर एक बाइत दी थी, आप देख लीजेगा दस बारा दिन पहले, कि अगर हिंदू राश्क्र की अफधार्ना सही है, तो खलिस्तान की अफधार्ना भी सही है, मैं कहते हूँ, आज ये कहते हैं, खलिस्तान की अफधार्ना सही है, कले कहेंगे दुरियोग से कहें, इन ही के दल की थी, कॉंग्रेस की ही नित्री थी, तब भी ये आज खलिस्तान को जस्टिफाइट हरा रहे हैं, तो मैं तो ये जानना चाते हूं कि प्रदेश को ये कौन सी आग में जलाना चाते हैं, मुझे बता दीजे, आज हिंदूों की रैली के ओपर कोई ऐसी रैली नहीं हुई जिसके ओपर पत्थर नहीं फेके गए, पिएफाई जैसी बैंड संस्ता को इनों ने जो है रैली निकालने की परमिशन दे दी, ये कौन से तुष्टिकरन की राजनीती में इस राश्टर को और इस प्रदेश को जलाना चाते हैं, मैं तो इन से बीजेपी सरकार है न, वहाँ भी तो पत्थर फिकाई हुई, देखे पत्थर फिकाई हुई, मगर वहाँ पर एक्शन भी हुआ, यहाँ पर आप मुझे एक बात बताईए, एक्शन के नाम पर क्या हुआ, यहाँ पर जो करॉली में रैली निकली और उसके सर के उपर को लेकर जाना चाहता है मुझे यह भी बता दे čा के है ने बताई नहीं है बात में ब्लाइब कर्टाइब रॉपे क्यूपोर है क्यूं कि गया था आप नहीं है और जो साला सर का मंदिर तोड़ने की जहां वह गएट तोड़ने की जो आप बात करियो नहीं है नहीं तो नहीं है उसका मैं आपको को तो लेटर मैं यहां चैनल पर भी बिजवा दूँगा मैं इंसे आप क्लेक्ट वह आपको रिशीव हो जाएगा पर कुछ नहीं है सर जी ये एक सिर्फ हिंदू हों हिंदू का चोड़ा पहन के और देश में दंगे बढ़का के राजनीती करना चाते हैं और जब कि क्योई आद देश का विकास और यदि जहां 80% आवागी है तो मैं तो मैं नहीं तो पूछ ना कि जब रैलियों पे पत्स पूछ नहीं है पूछ नहीं है अप लोगों पे टाइम आप लोगों पे अग्रेस के खुले हैं आप लोगों पे खुला और शारे इंस का क्रेडित लेना चाते हैं अब सारे एमस का क्रेडिट है एमस आपने कभी खोले होते हैं तो आज ये बात कर नहीं है जो देखें ना धरम का मुद्धा वह इस तरीके से बीमराजी जिकर कर रहे थे कि बीजेपी वाले धरम का मुद्धा लियाते हैं अमोके मंतर योगी भी आयते हैं उनकी तरस से भी अब तरस लिए को पर आपने किरदार बताया था ना व्यांट रखा लिया और ये वही से अपना लिया और उनकी को बहुर्स के लिया अच्छे शी का रहेजिए नहीं बाट जाते हैं तो देता वाले ने तो विकास कर पर लिए आजन्ट हैं पूल गहें वो इनके रहे थो पार्टेश की आप पार्टेश के आप पार्टेश की एक बार्टेश की आप बता है तो पूर्वा जी देखिए ना अब राम मंदर की बात हो जो केंदर के मुद्दे है उनको यहाँ पर बोलके क्या फायदा मिल जाएगा क्योंकि देखे जनता तो मौजुदा अस्तिती में जो ग्राउंड जीरो पर मूलभूत सवधा होती है उनको लेकर चुनाफ पर वोट देगी ना अब माराम मंदर का जिकर करना अनुचे 73 का जिकर करना बुल्डोजर का यह कह देना कि भाई जो हमना यूपी में किया अगर सर जालाई जब आमारे नेता उने पहले काता है तो आपको पर देखे पर पर शनी क्यों हो रही है को या को पर सांद नहीं है जवाब जबाद करना नहीं हूं आपको इंडि नी बात करने जाके दिली मैटरस लिए जाकर एंबस्मेंट डिरेक्रेंट इस अनुद करना इस पहुची है, तो एक आपन गोटाले में पहुची है, जब कहां चले दीजा की धुटाले करें हैं, जिसके अंदर 1000 ज़्यादा मंगल मिशन चले गए होते, 25 से जादा आइनस भिकांस इस देश की सुरक्षा के लिए आ गए होते और इंटेर की शुरुक्षा का खत्रा होता ना ममठम जो पैसेटार सक्ट पद्राता राव क्भी 45,000 जार देंगा तो तब अगने विर आपने थोकते देदेदेज आज आज आपने राज में के वर जो है व्यात करना दिका आपने पांचे पांसों को रोड़े उड़ा कुछ नहीं था इनकी सरकार का चाल सब्सक्राइब जनता के सामने हैं और कुछ नहीं है और बाजबा का दोगना के सामने आगा संजी अब क्या हुआ कैसे हुआ अब देखिए यह तो बस बता हैं कि जनता किसका समस्तन करती है अब मौचुद नादी यह तो शौना से जवाब मिल चुके हैं जो सवाब करते हैं किमें कम कब जाए आँ है और इसे इनको फारλι कर दूर नindestदान को म, अपुरवा जी आ रहा हूं, को उर्वा जिए और सुनी के बीमराच जी आ रहाए इहा हुआ प्रत्याशी गोशित किये गए उसके बाद देखने को मिला दौनवी पार्टी की में बात कर रहा हूं प्रत्याशी कुछ नाराज हो गए जिनको उम्मीदती टिकेट मिले की वो नाराज हो गए टिकेट कटी वो नाराज हो गए कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों की बात है याँ पर अब उनको साधने के प्रयास आप लोग कैसे कर रहा है क्योंकि चुनाव में अगर नाराजगी आएगी तो कहिना कि इसका सीधा असर पड़ जाएगा भीम राजगी रहे हैं अनुशाशन कहते हैं ना आप तो अनुशाशन हींता नजर आ रही है देखिए क्योंकि इस फ़र्ष्ट रूप से राजस्तान के राजनेतिक शितिज पर कमल का फूल उभरतावा दिख रहा है तो प्रते कारेकरता के मन में ये आस्को खुती है कि टिकेट हमें मिले यहां हमारे किसी समर्थक को मिले पर इन सभी बातों से इतर होते वे मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि ये एक human psychology का हिस्सा है कि अगर कभी किसी को मिलता है तो मन में थोड़ी सी नाराज़गी एक दो दिनों के लिए हो सकती है मगर वो सब हमारे परिवार के सदस्य हैं कोई भी नाराज़गी बारती जनता पार्टी में बहुत लंबे समय की नहीं होती है जैसे परिवार में माता पिता कि अपने कारेयले में तोड़ फोड कर दी जाए देखिए वो तो मैं कारेयले में तोड़ फोड नहीं आपको जो बात कहाई दियों बाइची होती है छोटी मोती भूल चुक लेनी देनी सभ माफि हो जाती है अदर तो हमने वो कभी हमारे पराए थे ही नहीं हमारे अपने थे और हम वैसे ही बाहें फजिलाकर उनका अगर पुना किया और सब एक ही जाजम पर आके भारती जनता पार्टी को जिताने के लिए प्रतिबत दें क्या पार्टी करति है कि अब चुनावी वादे हैं चुनावी घोशना हो रही है और कुछ नहीं हो रहा है जिसे बज़ेट पे गोशना हुई राज़स्तान केदर कर्मचारी डौल नगारे लेके सब चुराई पर सड़कों पर जुसी से नात रहे थे गोबर खरी दिनी बात है सर जी फस्कों का गोबर है गाई बेंस का है सर जी उनके खाद मनाने काम है का खरी दिनी दोर रुपेम क्या लिकत है मुझे तो कोई नजर नहीं है रही बात लैप टॉप की सर आज डिजिटल यूप का दोर है आज आप देख रहे होंगे सर हर स्टूडेंट और चातर को अपना आगे डिजिटल यूप के अंदर लैप्टोप की जूर देती हो लैप्टोप देरें सर और से एक करोड के कॉंग्रेस अपनी तरफ से मात्र सौर पर मिला रही है पहले तो एक तथ्थ है जिसको मैं क्लियर कर दो दूसरी बात मैं यह कहना चाहूंगी और भारतिय जनता पार्टी राजस्तान को विकास में नमबर वन अपरादियों को जेल में ब्रश्टाचारियों को जेल में नफरत की दुकान पे ताला और पेपर लीक का धंदा बंद करने के लिए और खोई हुई जो यहां पे मान सम्मान था महिलाओं को वो पुना स्थापित करने के लिए प्रतिबद है और राजस्तान की जनता ने मन में ठान लिया है कि वो हमारे साथ आ रही है परिवरतन ला रही है चले ठीक है आप रोकना चाहूँगा आपको भी दोनों खास मेंबानों का बहुत बहुत शुक्रिया हम ऐसा जुणने के लिए तमाम चर्चा करने के लिए तो फिलाल इस तरीके से आपने देखा जापर तयारी दोनों भी पार्टिया कर रही है चाहे चुनावी प्रत्याशियों को लेकर बाचीत हो, किसानों को लेकर, रोपियस को लेकर तमाम उद्दो पर राजम ने चर्चा की अब देखना यही होगा, यूगि चुनाव में समय बहुत कम बचा हुआ है, जनता किसके समरसन में आती है यह वक्त होता हैगा, फिलाल बड़ी पैसमा बीकली सिर्फ इतना है, उसकार